What are your strengths and weaknesses, strengths and weaknesses, ये भी आम क्वेश्चन है जो पूछ लेते हैं, strengths and weaknesses. Then second आ जाता है why should we select you, why should be we select you, कि आपको क्यों सिलेक्ट करें हम, ये कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। और थर्ड क्वेश्चन इसमें आता है why if what if not selected, कि अगर नहीं आप सिलेक्ट हुए तो क्या करोगे, व्हाट इफ नॉट सिलेक्टेड। ये तीन क्वेश्चन समझने पड़ेंगे आपको, ये बहुत कॉमन क्वेश्चन है जो पूछ लेते हैं। स्ट्रेंथ्स एंड वीकनेसेस, तो बेसिकली स्ट्रेंथ्स एंड वीकनेसेस इस क्वेश्चन को पूछने का मतलब क्या होता है कि क्या एक इंडिविजुअल जो है, एक बच्चा है, क्या आप अपने बारे में सोचते हो? देखो, जो व्यक्ति अपने बारे में सोचता है उसमें एक परफॉर्मेंस करने की लगन होती है। जो बंदा परफॉर्म करना चाहता है जिंदगी में, एक्सेल करना चाहता है, वही अपने बारे में सोचेगा। इज़ इट कि भाई मैं ठीक कर रहा हूँ, कैसे मैं इंप्रूव करूं, मेरे में क्या कमियां हैं, मेरे में क्या करना है, वो ऐसा कौन सोचेगा जो कुछ जिंदगी में करना चाहता है। क्या नहीं, बात ठीक है गलत? जो बंदा जिंदगी में कुछ करना ही नहीं चाहता वो क्यों सोचेगा ऐसा कि मेरे में क्या कमी है? वो कहेगा मैं तो ठीक हूँ, आई एम द बेस्ट, हमें तो कोई चक्कर ही कोई नहीं है। तो उनको एक व्यक्ति ऐसा चाहिए कि हाँ वो बच्चा अपने बारे में सोचता हो। तो इस क्वेश्चन का आंसर जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो ये है कि आपका आंसर इसका प्रॉम्प्ट होना चाहिए। मतलब ये क्वेश्चन वो चाहते हैं, वो वो समझते हैं कि आपने ये आंसर तैयार किया होगा। इसलिए इस क्वेश्चनों में ये मत सोचने, बहुत सारे बच्चे मेरे को फोन करते हैं, मैसेज करते हैं कि सर स्ट्रेंथ में क्या बोलें, वीकनेस में क्या बोलें। अरे भाई तुम्हारी स्ट्रेंथ है, तुम्हारी वीकनेस है, मैं बताऊंगा क्या? लेकिन मुझे ये भी पता है कि वो क्यों पूछ रहे होते हैं, क्योंकि उनको लगता है कि ऐसी कोई वीकनेस ना बता दें जिससे हमारे नंबर कम हो जाएंगे, या ऐसी कोई स्ट्रेंथ ना हम बता दें कि जो एरोगेंट लगे, ब्रैगिंग लगे, है ना। तो इसलिए पूछ रहे होते हैं वो। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं कि इसमें इतनी सीरियस नहीं होना, नॉर्मल हमें स्ट्रेंथ्स बोलनी है, बट प्रॉम्प्ट ही बोलनी है। ऐसा ना हो कि आप एक दस बीस सेकंड सोचते ही जा रहे हैं, अच्छा अपने अब अब बैठ के सोच रहे हैं स्ट्रेंथ क्या है, पहले नहीं सोची हुई। तो it is that that is a important thing. तो स्ट्रेंथ क्या बोलनी है आपने? देखो स्ट्रेंथ में आपको लिस्ट करा देता हूं मैं, हार्ड वर्किंग, क्योंकि मैं, मेरी परसेप्शन ये है कि आई एम हार्ड वर्किंग, है ना, right. I am sincere, sincere हूं मैं कि अगर कोई काम मुझे दिया जाए तो मैं सिंसियरिटी से करता हूं, है ना। I see myself as an efficient person, कि मैं किसी भी काम को टाइम बाउंड मैनर में एफिशिएंटली करने की कोशिश करता हूँ, है ना। Then I can work in team, कि मैं ठीक टीम वर्कर हूँ, टीम में काम कर सकता हूँ मैं, ऐसा नहीं है कि मुझे दो लोगों से कोई वो है। एंड आई, uh, मैं ऑब्जेक्टिव हूँ, मैं बायसेस नहीं रखता अपने मन में, चीजें जैसे आती हैं मैं उसको फैक्ट्स के तौर पे लेता हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं बायस करता हूँ।
है ना। तो ये बहुत है, इसमें से तीन चार बोल दो बहुत है, और कोई ऐड करनी है इसमें कर सकते हो, तो घबराना नहीं है, कोई ऐसी फर्क नहीं पड़ता कोई। चलिए स्ट्रेंथ तो हर कोई बोल लेता है, बट वीकनेसेस क्या बोलनी है? वीकनेसेस हमने ऐसे न्यूट्रल निकाल लो कि sir I am bit workaholic हूं मैं, कि मैं I sometimes over indulge in work, over indulge in work, over indulge in work, है ना। आई इग्नोर माई हेल्थ, मेरे को, मैं, मैं अपनी हेल्थ को इग्नोर करता हूँ। Then sometimes I overthink over matters, my family says that sometimes I overthink about certain situations, ठीक है ना। I am bit emotional, I am bit emotional in relationships. ये न्यूट्रल होती है, कुछ नहीं कह सकता इसका मतलब क्या कोई, है ना। बस ये चार दो तीन इसमें से बोल दो बस कि sir I tend to over indulge in work, sir I ignore my health sometimes due to exigencies, and then sir I overthink on certain matters. कई बार कुछ छोटी चीजें होती हैं, I tend to overthink on it. My friends and family say that I should get rid of my this habit, है ना। Then sir I am also emotional in relationships. ये बातें ये सारी वीकनेस हैं, लेकिन ये पॉजिटिव भी हैं, है ना। <laughs> तो इसलिए ये कहना बेस्ट रहता है। और स्टेट सिविल सर्विसेज में it is better to be non controversial. ऐसी वीकनेसेस स्ट्रेंथ्स बोलो जिसमें कंट्रोवर्सी का कोई स्कोप ना हो। ठीक होगी बात। इसका आंसर तब वहीं खत्म हो जाता है जब आप स्ट्रेंथ्स बताते हो, अपनी वीकनेसेस बताते हो, खत्म हो जाता है। मैक्सिमम दूसरे, दूसरा क्वेश्चन ये पूछते हैं, अच्छा आपने बता दी स्ट्रेंथ वीकनेस, मैं आपको क्यों सिलेक्ट करूं, why should we select you? आपने तो अपनी स्ट्रेंथ्स बता दी, why should we select you? लिखो जी अब इसका, why should we select you. अब why should we select you का मतलब ये है कि देखो सबसे पहले तो ये है कि sir I am qualified for these positions. पहला आपने बोलना कि मैं क्वालिफाइड हूं, क्या I am qualified for these positions, मैं क्वालिफाइड हूं। Then I have sir successfully uh, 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 appeared in the mains and now I am giving an interview and I am quite hopeful that I will perform well in the interview, right? And sir, above all, sir, I, I really wish to be a part of, uh, this machinery. I really wish to be part of the administration and I am hopeful that I will be able to contribute positively. बस ज्यादा ब्रैगिंग नहीं करनी कि मैं तो ऐसा हूं, मैं तो वैसा हूं, मैं तो पता नहीं क्या कर दूंगा, वही नंबर जीरो लग जाता है अगर ज्यादा आप ओवरस्टेट करने जाओ। आप ये कहोगे sir I really wish to be, अपनी विलिंगनेस दिखानी है। Why should we select you का इसके अंदर ना सबसे इंपॉर्टेंट एलिमेंट है willingness. You have to show your willingness in कि मैं ज्वाइन सच में मैं करना चाहता हूँ ये। You have to show your willingness कि मैं करना चाहता हूँ ये।
ठीक है ना? तो आपने कहना I am willing to sir be a part of the administration and I hope that I will be able to contribute positively in the administration, that is why you should select me, है ना? अगर यही क्वेश्चन दूसरे तरीके से पूछ लें कि why should we prefer you over others, how you are better than others, ये पूछ सकते हैं ऐसे, पूछते हैं ऐसे कि why you are better than others, how you are better than others. आप कहोगे sir I I am unaware about others, whosoever is appearing in uh, these exams and, and appearing in interview, they are capable. I, ha I have done my best and I, and I am willing, and I am willing to be a part of the machinery, uh, administration, and I, I am hopeful that I will be able to uh, contribute positively. Sir, I can say about only myself, not others. ये आंसर देना है, नंबर ही नंबर है, बरसेंगे नंबर। ये लक होती है ऐसे क्वेश्चन अगर इंटरव्यू में पूछ लिए जाए और आपके आंसर तैयार हैं और आप ऐसा ठोक दो दो चार आंसर ऐसे, तो वही माहौल बन जाता है इंटरव्यू में, क्योंकि इससे आपकी पोर्ट्रेयल बड़ी अच्छी अच्छी जाती है कि बंदा पॉजिटिव है, ये बंदा ओवर स्टेट नहीं करता, ये कहता है ये बाकी भी ठीक है सर, जो इंटरव्यू दे रहा है अच्छा ही है। मैं तो अपने बारे में बता सकता हूँ कि सर I am willing, कि मैं चाहता हूँ कि मैं एडमिनिस्ट्रेशन का पार्ट बनूं, मैं विलिंग हूँ, इसके लिए मैं पूरी मेहनत कर रहा हूँ, and at the same time मैं होपफुल हूँ कि मैं पॉजिटिव कॉन्ट्रीब्यूशन करूंगा। ये भी नहीं कहा मैं करूंगा, पता नहीं मैं क्या चेंज कर दूंगा, मैं तूफान ला दूंगा, ये बोलोगे तो गए आप। आपको मैं होपफुल हूँ, पॉजिटिव मॉडेस्ट रखना कि आई एम होपफुल कि मैं कुछ ना कुछ पॉजिटिव कॉन्ट्रीब्यूशन जरूर मेकआउट करूंगा, ठीक है। So this is the answer they are looking for. चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर व्हाट इफ नॉट सिलेक्टेड, कि अगर आप नहीं सिलेक्ट हुए तो क्या करोगे? तो इसका तो पहला कभी भी डायरेक्टली नहीं बोलने लग जाना कि अल्टरनेटिवली मैं ये करूंगा जी। पहले तो ये कहना कि sir still I have more attempts left and I will definitely try next time, ठीक। अच्छा वो कहेंगे अच्छा ट्राई करोगे, अच्छा वो कहेंगे कि नहीं अच्छा uh, अगर फिर भी सिलेक्ट नहीं हुए तो क्या करोगे, right sir, although this is my first attempt only and I have few more attempts, so I will definitely put my all efforts to clear this exam, ठीक है। अगर तीसरी बार कहें कि नहीं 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 अगर फाइनली सिलेक्ट नहीं है, अगर वर्ड फाइनली बोले कि फाइनली सिलेक्ट नहीं हुए तो क्या करोगे, कि sir I have thought about it, I have done this graduation and I will pursue. आप कुछ भी अपना प्लान, जो प्लान बी है आपका, वो आप उसको उस वक्त बताओगे, लेकिन right from in the first answer आपने प्लान बी नहीं बताना, आपने क्विटर नहीं हो आप। इस क्वेश्चन को पूछने का मतलब ये है कि कितना शिद्दत से आप चाहते हो बनना। इस क्वेश्चन का मतलब ये नहीं है आपसे वो अल्टरनेटिव जानना चाहते हैं आपका, उनको क्या करना है आपके अल्टरनेटिव से, सोचो। उनको तो आपकी पर्सनैलिटी को जानना है कि भाई ये बच्चा कितना जुझारू है, कितनी शिद्दत से चाहता है ये सिविल सर्विसेज में आना। तो दिखाना है आपको कि नहीं मैं तो बन के छोड़ूंगा जी, मेरा बस ये मेरा पहला अटेम्प्ट था, I have number of attempts, so I will definitely appear. अगर वो कहें कि फाइनली अगर आपका नहीं हुआ तो क्या करोगे, तब बोलना है ये कि sir although I am very hopeful and uh, that I will be successful, but still if God is not my, God is unwilling, then definitely I will sir do this thing. I am well qualified, I have done BTech and I have a bright career behind, I will do job in my sector, है ना, कि मैं अपनी जॉब करूंगा। ठीक है, चलिए, तो ये तीन क्वेश्चन, चार क्वेश्चन इस तरह से हो गए ये।